नमस्कार दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि अगर आप moral and motivation कहानी सुनना पसंद करते हैं, तो आप मेरे दूसरे चैनल empower the life पर आ सकते हैं, आपका वहाँ स्वागत है The Golden Stories में आपका स्वागत है आईए सुनते हैं मुशी प्रेमचन की लिखी कहानी तथ्ये वह भेद अमरित के मन में हमीशा जियों का तेओं बना रहा और कभी न खुला ना तो अमरित की नजरों से ना उसकी बातों से और ना रंग धंग से ही पूर्णिमा को कभी इस बात का नाम को भी भ्रम हुआ और लड़कपन की दोस्ती का जिस तरह निभा होना चाहिए उसके सिवा अमरित का मेरे साथ और किसी परकार का संबंध है या हो सकता है बेशक जब वे घड़ा लेकर कुवे पर पानी खीचने के लिए जाती थी तब अमरित भी इश्वर ना जाने कहां से वहाँ आप पहुंसता था और जबरदस्ती उसके हाथ से घड़ा चीन कर उसके लिए पानी खीच देता था और जब वे अपनी गाय को सानी देने लगती तब वे उसके हाथ से भूसे की टोकरी ले लेता और गाय की नाद में सानी डाल देता जब वे पनिये की दुकान पर कोई चीज लेने जाती थी तब अमरित भी अकसर उसी रास्ते में मिल जाया करता था और उसका काम कर देता था पूर्णी मा के घर में कोई दूसा लड़का या आदमी नहीं था उनके पिता का कई साल पहले पढ़लोकवास हो चुका था और उसकी मा परदे में रहती थी जब अम्रित पढ़ने जाने लगता तब पूर्णिमा के घर जाकर पूछ लिया करता कि बाजार से कुछ मंगवाना तो नहीं है उसके घर में खेती बारी होती थी गाए भैसे थी और बाग बगीचे भी थे वे अपने घरवालों की नजर बचाकर फसल की चीजे सौकात के तोर पर पूर्णिमा के घर दे आता था लेकिन पूर्णिमा उसकी इन खातिरदारियों को उसकी भल मनसाहत और खाने पीने से संतुष्ट होनी के सिवा और क्या समझे और क्यूं समझे एक गाउं में रहने वाले चाहे किसी प्रकार का रक्त संबन या कोई रिष्टेदारी ना रखते हो लेकिन फिर भी गाउं के रिष्टे से भाई बहन होते ही है लेकिन इन खातिरदारियों में कोई खास बात ना थी एक दिन पूर्णिमा ने उससे कहा भी कि तुम दिन भर मदरसे में रहते हो मेरा जी घबराता है अमरित ने सीधी तरह से कह दिया क्या करूँ इम्तिहान पास आ गया है मैं सोचा करती हूँ कि जब मैं चली जाओंगी तब तुम्हें कैसे देखूंगी और तुम क्यों मेरे घर जाओगे अमरित ने घबरा कर पूछा कहां चली जाओगी पूर्णी मा लजा गई फिर बोली अरे जहां तुम्हारी पहने चली गई जहां सब लड़कियां चली जाती है अमरित ने निराश भाव से कहा अच्छा यह बात इतना कहकर अमरित चुप हो गया अभी तक यह बाते कभी उसके ध्यान में नहीं आई थी कि पूर्णी मा कहीं चली भी जाएगी इतनी दूर तक सोचने की उसे फुर्सत ही नहीं थी प्रसनता तो वर्तमान में ही मस्त रहती है यदि भविश्य की बाते सोचने लगे तो फिर प्रसनता ही क्यों रहे और अमरित चितनी जल्दी इस धुर्गटना के होने की कल्पना कर सकता था उससे पहले ही ये धुर्गटना एक खबर के रूप में सामने आ ही गई पूर्णी मा के ब्या की एक जगा बातचीत हो गई अच्छा दोलत मन्द खानदान था और साथ ही इज़ददार भी पूर्णी मा की मा ने उससे बहुत खुशी से मन्जूर भी किया गरीबी की इस हालत में उसकी नजरों में जो चीज सबसे ज़्यादा प्यारी थी वहे दोलत थी और यहां पूर्णी मा के लिए सब तरह से सुखी रहकर जिन्दकी बिताने के सामान मौजूद थे मानो उसे मूँ मागी मुराद मिल गई हो इससे पहले वे मारे फिक्र के घुली जाती थी लड़की के ब्या का ध्यान आते ही उसका कलेजा धड़कने लगता था अब मानो परमात्मा अपने एक ही कटाक्ष से उसकी सारी चिन्ताओं और विकलताओं का अंत कर दिया अमरित ने सुना तो उसकी हालत पागलो की सी हो गई वे बेताशा पूर्णी मा के घर की तरफ दोड़ा मगर फिर लोट पड़ा होश ने उसके पैर रोक दिये वे सोचने लगा कि वहाँ जाने से क्या फाइदा आखिर उसमें उसका कसूर ही क्या है और किसी का क्या कसूर है अपने खर आया और मो ढगकर लेट रहा पूर्णी मा चली गई फिर वे कैसे रहेगा वे विचलिस सा होने लगा वे जिन्दा ही क्यों रहे जिन्दगी में अब रखा ही क्या है लेकिन ये भाव भी दूर हो गया और उसका स्थान लिया उस नीस तबताने जो तुफान के बाद आती है वे उदासीन हो गया जब पूर्णी मा जाती ही है तो वे उसके साथ कोई संबंध क्यों रखे क्यों मिले जुले और अब पूर्णी मा को उसकी परवा ही क्यों होने लगी और परवा थी ही कब वे आप ही उसके पीछे कुत्तों की तरह दुम हिलाता रहता था पूर्णी मा ने तो कभी बात भी नहीं पूछी और अब उसे क्यों न अभिमान हो एक लगपती की स्त्री बनने जा रही है शौक से बने अमरिज भी जिन्दा रहेगा मरेगा नहीं यही जमाने की वफादारी की रस्म है लेकिन ये सारी तेजी दिल के अंदर ही अंदर थी और निरर्थक थी भला उसमें इतनी हिम्मत कहां थी कि जाकर पूर्णिमा की मा से कह दे कि पूर्णिमा मेरी है और मेरी ही रहेगी गजब हो जाएगा गाउं में आफत मच जाएगी ऐसी बाते ना गाउं की कहानियों में कभी सुनी और ना तेहातों में कभी देखी है और पूर्णिमा का यह हाल था कि दिन भर उसका रास्ता देखा करती थी वे सोस्ती थी कि क्यूं मेरे दर्वाजे से होकर निकल जाता है और क्यूं अंदर नहीं आता कभी रास्ते में मुलाकात हो जाती है तो मानो उसकी परचाई से भागता है वे पानी की कलसी लेकर कुवे पर खड़ी रहती है और सोचती है कि वे आता होगा लेकिन वे कहीं दिखाई नहीं देता एक दिन वे उसके खर गई और उसे जवाब मांगा उसने पूछा तुम आज कल आते क्यों नहीं? बस उसी समय उसका गला फर आया उसे याद आ गया कि अब वे इस गाउं में थोड़े ही दिनों की महमान है लेकिन अमरित चुपचापचियों का त्यों बैठा रहा लापरवाई से उसने सिर्फ इतना कहा इम्तिहान पास आ गया है, फुरसत नहीं मिलती फिर कुछ टहर कर उसने कहा सोचता हूँ कि जब तुम जा ही रही हो वे कहना ही चाता था कि तो फिर अब महबत क्यों बढ़ाऊं मगर उसे थ्यान आ गया कि बहुत मुर्खता की बात है अगर कोई रोगी मरने जा रहा है तो क्या इसी विचार से उसका इलाज छोड़ दिया जाता है कि वे मरेगा ही इसके विफरेत ज्यों जो उसकी हालत और भी ज़्यादा खराब होती जाती है तियों तो लोग और भी अधिक तत परता से उसकी चिकिसा करते है और जब उसका अंतिम समय आ जाता है तब तो दोड़ धूब की हदी नहीं रहती उसने बात का रुख बदल कर कहा सुना है वे लोग भी बहुत मालदार है पूर्णिमा ने उसके ये अंतिम सब्द सुने ही नहीं या उनका जवाब देने की जरूरत नहीं समझी उसके कानों में तो जवाब का पहला इस्सा गूंज रहा था उसने बहुत ही दुखपून भाव से कहा तो तो इसमें मीरा क्या कसूर है मैं अपनी खुशी से तो नहीं जा रही हूँ जाना पढ़ता है इसलिए जा रही हूँ ये कहते कहते मारे लज्जा के उसका चेहरा लाल हो गया जितना उसे कहना चाहिए था शायद उससे जादा वे कह गई थी महबत में भी शत्रंज किसी चाले होती है अमरित ने उसकी तरफ इस तरह देखा कि मानोवे इस बात की चांच करना चाता है कि इन शब्दों में कुछ अर्थ है भी या नहीं क्या अच्छा होता कि उसकी आँखों में आरपार देखने की शक्ती होती इस तरह तो सभी लड़किया निराश भाव से बात करती है मानो ब्या होते ही उनकी जान पर आवनेगी मगर सभी लड़किया एक ना एक दिन अच्छे अच्छे कहने और कपड़े पहन कर और पालकी में बैठकर चली जाती है इन बातों से उसको कोई संतोश नहीं हुआ फिर ढरते ढरते बोला तब तुम्हें मेरी याद क्यों आएगी उसके माथे पर पसीना आ गया उसे ऐसी बेढ़ंग शर्मिंदगी हुई कि जी चाहा कमरे से भार भाग जाओ पूर्णिमा की ओर देखने की हिम्मत भी नहीं हुई कहीं वह समझ ना गई हो पूर्णिमा ने सिर छुका कर मानो अपने दिल से कहा तुम मुझे इतना निर्मोही समझते हो मैं पेकसूर हूँ और मुझसे रूटते हो तुम्हें इस समय मेरे साथ सहानू भूती होनी चाहिए थी तुम्हें उचित था कि तुम मुझे ढाडस देते और तुम मुझसे तने बैठे हो तुम ही बदलाओ कि मेरे लिए और कौन सा दूसरा रास्ता है जो मेरे अपने है वही मुझे गैर के घर बेज रहे है वहां मुझे पर क्या बीतेगी मेरी क्या हालत होगी क्या यही गम मेरी जान लेने के लिए काफी नहीं है जो तुम उसमें अपना गुसा भी मिलाए देते हो उसका गला फिर भराया आज पूर्णिमा को इस परकार दुखी और उदास देखकर अमरित को विश्वास हो गया कि इसके अंदर भी एक छीपी हुई वेदना है उसका ओच्छा पन और स्वात पड़ता मानो कालिक बन कर उसके चेहरे पर चमकने लगी पूर्णिमा के इन शब्दों में पूरी सत्यता थी और साथ ही कितनी फटकार और कितना अपमान भी भरा हुआ था जो पराये हों उनसे शिकायत ही क्यों करें अवश्य ऐसी ही अवस्था में उसे पूर्णिमा को धाड़स दिलाना चाहिए था ये उसका करतव्य उसे बहुत प्रसंता के साथ पूरा करना चाहिए था पूर्णिमा ने प्रेम का एक नया आधर्ष उसके सामने रख दिया था और उसका विवेक इस आधर्ष से बचकर नहीं निकलने देता था इसमें संदे नहीं कि प्रेम भी एक स्वार्थ त्याग है परन्तु बहुत बड़ा और जिगर को जलाने वाला उसने लज्जित होकर कहा माफ करो पूर्णिमा मेरी भूल थी बलकि बेवकूफी थी पूर्णिमा का ब्या हो गया अमरित जी जान से उसके ब्या के प्रबंद में लगा रहा धूला अधेर था तोंदल और भूंटा था और साथ ही बहुत खमंडी और बद मिजाज भी था लेकिन अमरित ऐसी ततपरता से उसकी खातिरदारी कर रहा था कि मानु वह कोई तेरता हो और उसकी एक ही मुस्कुराहट उसे स्वर्ग में पहुँचा देगी पूर्णिमा के साथ बाच्चित करने का अमरित को अफसर ही नहीं मिला और ना उसने अफसर निकालने का कोई पर्यास ही किया वह पूर्णिमा को जब देखता था तब वह रोती ही रोती थी और अम्रित आखों की जबान से जहां तक हो सकता था बिना कुछ कहे ही उसे जितना धाडस और तसली दे सकता था वहत देता था और उसके प्रती सहानुबूती दिखलाता था तीसरे दिन पूर्णी मा रोधो कर ससुराल विदा हो गई अम्रित ने उसी दिन शिवजी के मंदिर में जाकर परम निष्ठा तता भक्ती से भरे हुए दिल से प्रातना की कि पूर्णी मा सदा सुखी रहे जब नया और ताजा गम हो तो फिर इधर उधर के और फाल्तु विचारों का भला कहा परवेश हो सकता है दुख तो आत्मा के रोगों का नाशक है परन्तु मन में उसे एक तरह की शुन्निता का अनुभव हो रहा था मानो अब उसका जीवन उजाड हो गया था अब उसका कोई उद्ध्यश्य या कोई कामना नहीं रह गई थी तीन बरस बाद पूर्णिमा फिर मैके आई इस बीच में अमरित का भी ब्या हो गया था और जीवन का जुआ गर्दन पर रखे हुए लकीर पीरता चला जा रहा था परन्तु उसके मन में एक ऐसी आस्पष्ट सी वासना दभी हुई थी जिसे वह कोई स्पष्ट रूप नहीं दे सकता था वह वासना धर्मा मीटर के पारे की तरह उसके अंदर सुरक्षित थी अब पूर्णिमा ने आकर उसमें गर्मी पैदा कर दी और वह पारा चड़ कर सर्शाम की सीमा तक जा पहुंचा उसकी गोद में दो बरस का एक प्यारा सा बच्चा था अमरेद उस बच्चे को दिन रात मानों गले से बांधे रहता वे सवेरे और संध्या उसे गोद में लेकर टहन ले जाया करता और उसके लिए बाजाहर से तरह-तरह के खिलोनी और मिठाईया लाया करता सवेरा होते ही उसके जलपान के लिए हलवा और दूद लेकर पहुँचा जाता था उसे नहलाता, धुलाता और उसके बाल साफ करता उसके फोड़े फुनसियां धोकर उन पर मरहम लगाता ये सभी सेवाएं उसने अपने जिस्म में ले ली बच्चा भी उसके साथ इतना हिल मिल गया कि पल भर के लिए भी उसका गला न छोड़ता यहां तक कि कभी-कभी उसी के पास सो भी जाता और पूर्णिमा के आकर बुलाने पर भी उसके साथ नहीं चाता अमरित पूस्ता तुम किसके बेटे हो? बच्चा कहता भी निखराया, कली खिलकर फूल हो गई अब उसके सभाव में एहम और अभिमान आ गया था और साथ ही बनाव शिंगार से प्रेम भी हो गया सोने की घेनों से सचकर और रेशमी साड़ी पहन कर अब वे और भी अधिक आकरशक हो गई थी और ऐसा जान पड़ता था कि मानो वे अमरित से कुछ बचना चाती है बिना कोई विशेश आवशकता हुए उससे बहुत कम बोलती है और जो कुछ बोलती भी है वे इस धंग से बोलती है कि मानो अमरित पर कोई एहसान कर रही है अम्रित उसके बच्चे के लिए इतनी जान देता है और उसकी फर्माईशों को कितने शौक से पूरा करता है लेकिन उपर से देखने पर यही जान पड़ता था कि पूर्णिमा की निगाहों में उसकी इन सब सेवाओं का कोई मुल्ले ही नहीं था मानोसेवा करना अम्रित का करतव्य है और वे करतव्य उसे पूरा करना चाहिए इसके लिए वे किसी परकार के धन्नेवाद या किर्टग्यता का अधिकारी नहीं है जब बच्चा रोता है तब वे उसे थमकाती है कि खबरदार रोना नहीं नहीं तो मामा जी तुमसे कभी न बोलेंगे और इतना सुनते ही बच्चा चुप हो जाता है जब उसे किसी चीज की जरूरत होती है तब वे अमरित को बुला कर मानो आग्या के रूप में उससे कह देती है और अमरित भी तुरंत उस आग्या का पालन करता है मानो वे उसका गुलाम हो और वे भी शायद यही समस्ती है कि मैंने अमरित से गुलामी का पट्टा लिखा लिया है छे महीने मैंके रहकर पूर्णीमा फिर ससुराल चली गई अमरित उसे पहुँचाने के लिए स्टेशन तक गया जब वे गाड़ी में बैठ गई तब अमरित ने बच्चा उसकी गोद में दे दिया अमरित की आँखों से आसु की बून टपक पड़ी और उसने मूँ फेर लिया और आँखों पर हाथ फेर कर आसु पोँच डाले पूर्णीमा को अपने आसु कैसे दिखलाए क्योंकि उसकी आँखे तो एकदम खुशक थी लेकिन फिर भी उसका जी नहीं मानता था वे सोसता था कि ना जाने अब फिर कब मुलाकात हो पूर्णीमा ने कुछ अभिमान के साथ कहा पच्चा कई दिन तक तुमारे लिए बहुत हुड़केगा अमरित ने भरेवे गले से कहा मुझे तो उम्र भर भी इसकी सूरत नहीं बूलेगी कभी कभी एकात पत्र तो भेज दिया करो भेजूंगा मगर मैं जवाब नहीं दूँगी यह समझ लो मत देना मैं मांगता तो नहीं मगर याद रखना गाड़ी चल पड़ी अमरित उसकी खिर्की की ओर देखता रहा गाड़ी के कोई एक फरलांग निकल जाने पर उसने देखा कि पूर्णिमा ने खिर्की से सिर निकाल कर उसकी तरफ देखा और फिर बच्ची को कोद में लेकर उसी जरासा दिखला दिया अमरित का हिर्दय उस समय उड़कर पूर्णिमा के पास पहुँच जाना चाहता था वे इतना प्रसन है कि मानोस का उद्ध्यश्य सिध हो गया हो उसी वर्ष पूर्णिमा की मा का देहांत हो गया पूर्णिमा उस समय सफर में थी वे अपनी मा को अंतिम समय ना देख सकी जहां तक हो सकता था अमरित ने पहले तो उसकी पूरी चिकिस्सा की और उसके मर जाने पर उसका क्रिया करम भी कर दिया भ्रामनों को भी और बिरादरी वालों को भी भोचन कराया मानो स्वैम उसी की मा मर गई हो स्वैम उसकी पिता का देहांत हो ही चुका था इसलिए वे आप ही अपने घर का मालिक हो गया था कोई उसका हाथ पकड़ने वाला नहीं था पूर्निमा अब किस नाते से महके आती और फिर अब इसे इतनी फुर्सत ही कहा थी अपने घर की मालकिन थी घर किस पर छोड़ कर आती उसे दो बच्चे और भी हुए पहला लड़का बड़ा होकर स्कूल में पढ़ने लगा छोटा देहाद के मदरसे में पढ़ता था अमरित साल में एक बार नाई को भेज कर उन सब की खैर सल्ला मंगा लिया करता था पूर्णिमा सब परकार से सुखी और निश्चिंथ है और उसकी तसली के लिए इतना ही काफी था अमरित के लड़के भी सयाने हो गए थे वे घर गरस्ती की चिंताओं में फसा रहता था फिर उसकी उम्र भी 40 से आगे निकल गई परन्तु फिर भी पूर्णिमा की स्मृती अभी तक उसकी हिर्दे की गंभीर तर भाग में शुरक्षित थी अचानक एक दिन अमरित ने सुना कि पूर्णिमा के पती का देहांध हो गया परन्तु आश्चरे यह था कि उसे कोई दुख नहीं हुआ वे योही अपने मन में ये निचे कर बैठा था कि इस खबीस बुड़े के साथ पूर्णिमा का जीवन कभी इश्या के योगे नहीं हो सकता करतवे की विवश्चता और पती वर्थ धर्म के पालन के विचार से उसने कभी अपना हार्दिक कष्ट प्रकट नहीं किया था परन्तु ये असंभव है कि सभी प्रकार के सुख और निश्चिंता के रहते वे भी उस घिर्णित व्यक्ति के साथ उसे कोई विशेश प्रेम रहा हो यह तो भारत वर्ष ही है जहां ऐसी अपसराएं ऐसे आयोगे कुपातरों के गले बानती जाती है और नहीं तो ये पूर्णिमा किसी दूसरे देश में होती तो उस देश के नव्यूवक उस पर निचावर हो जाते उसके मरी वासनाएं फिर जीवित हो गई अब उसमें वे पहले वाली छिचक नहीं है और ना उसकी जबान पर वे पहले वाली मून की मोहर और फिर पूर्णिमा भी अब स्वतंत्र है अवस्ता के धर्म ने अवश्य ही उसे अधिक तयालू बना दिया होगा वह शोखी, अलरबन और लाबरवाई तो कब की विदा हो चुकी होगी उस लड़कपन की जगा अब उसमें अनुभवी स्त्रियों की वे सब बाते आ गई होगी जो प्रेम का आदर करती हैं और उसकी इच्छुक होती है वे पूर्णिमा के घर मातम पुर्सी करने जाएगा और उसे अपने साथ ले आएगा और जहां तक हो सकेगा उसकी सेवा करेगा अब पूर्णिमा के केवल समिप्य से ही उसको संतोश हो जाएगा वे केवल उसके मुँ से ये सुनकर ही हार्दिक्ष संदोश प्राप्त करेगा कि वे भी उसे याद करती है अब भी उससे वही बचपन का सा प्रेम करती है 20 साल पहले उसने पूर्णिमा की जो सूरत देखी थी उसका शरीर भरा हुआ था गालो पर लाली थी अंगों में कोमलता उसकी खिचीवी ठोड़ी थी जो मानों अमरित के भरेवे कुण के समान थी उसकी मुस्कुराहट मादक थी अब उसका वही रूप अब भी बहुती थोड़े परिवर्दन के साथ उसकी आँखों में समाया हुआ था और वह परिवर्दन उस एकांध की आँखों में उसे और भी अधिक प्रिये जान पढ़ने लगा अवश्य ही समय की प्रगती का उस पर कुछ ना कुछ प्रभाव होगा परन्तु पूर्णिमा के शरीर में किसी ऐसे परिवर्दन की वह कभी कलपना भी नहीं कर सकता था जिससे उसकी मनोहर्ता में कोई अंतर आ जाए और अवे केवल उपरी रूप का उतना अधिक इच्छुक नहीं रह गया था जितना उसके मधूर वचनों का भूका था वे उसकी प्रेम पूर्ण दिश्टी और उसके विश्वास का ही विशेश इच्छुक था अपने पुर्षोचित आत्मभिमान के कारण कदाचित वह यह भी समस्ता था कि वे पूर्णिमा के आत्रिप्त प्रेम भावना को अपनी नाजबरदारियों और प्रेम के आवेश से सुरक्षित रखेगा और अपनी पिछली भूल चुक का मार्जन कर डालेगा संयोग से पुर्णिमा स्वेम ही एक दिन अपने छोटे बच्चे के साथ अपने घर आ गई उसकी एक विद्वा मोसी थी जो उसकी मा के साथ ही अपने वैधवे के दिन काट रही थी वे अभी तक जीती थी इस परकार वे सूना घर फिर से बस गया जब अमरित ने ये समाचार सुना तब वे बड़े शौक से मानो मदमत होकर उसके घर की तरफ दोड़ा वे अपने लड़कपन और जवानी की मधुर स्मृतियों को अपने मन की जोली में अच्छी तरह संभालता हुआ ले जा रहा था उस समय उसकी अवस्था ठीक उस बच्चे के समान थी जो अपने हमजोली को देख कर उसके साथ खेलने के लिए टूटे फूटे खिलोने लेकर दोड़ पड़ता है लेकिन उसकी सूरत देखते ही उसका सारा शोक और सारी उमंग मानो बुझ सी गई बहनी स्थब्ध होकर खड़ा रह गया पूर्णी मा उसके सामने आकर से जुका कर खड़ी हो गई सफेज साडी के खुंगट से आदा मूँ छिपा हुआ था लेकिन कमर जुक गई थी बाहे सूथ सी पतली पैर के पिछले भाग की रगे उभरी हुई आसू बह रहे थे और चहरे का रंग बिलकुल पीला पड़ गया था मानो कफन में लबेटी हुई लाश खड़ी हो पूर्णी मा की मोसी ने आकर कहा बैठो बेटा देखते हो इसकी हालत सूख कर काटा हो गई है एक शन को भी आसू नहीं थमते सिर्फ एक समय सूखी रोटियां खाती है और किसी चीज से मतलब नहीं नमक छोड़ दिया है घी, दूद, सब त्याग दिया है बस रूखी रोटियों से काम इस पर आए दिन व्रत रखती है कभी एकादशी कभी इतवार, कभी मंगल एक चटाई बिछा कर जमीन पर सोती है घड़ी रात रहे उड़कर पूजा पाठ करने लगती है लड़के समझाते हैं मगर किसी की नहीं सुनती कहती है कि जब भगवान ने सुहागी उठा लिया तो फिर सब कुछ मिथ्या है जी बहलाने के लिए यहाँ आई थी मगर यहाँ भी रोने के सिवा तूसरा काम नही कितना समझाती हूँ कि बेटी भागे में जो लिखा था वे हुआ अब सबर करो भगवान ने तुमें बाल बच्चे दिये है उनको पालो घर में इश्वर का दिया सब कुछ है चार को खिला कर खा सकती हो मन पवित्र होना चाहिए शरीर को दुख देने से क्या लाब लेकिन सुनती ही नहीं अब तुम समझाओ तो शायद माने अमरित उपर से देखने में तो नीस्तब्ध परंतु अंदर हिर्दे विदारक वेदना छिपाई वे खड़ा था मानो जिस नीव पर उसने जिन्दगी की इमारत खड़ी की थी वह हिल गई हो आज उसे मालुम हुआ कि जनम भर उसने जिस वस्तु को तथे समझ रखा था वे वास्तव में मिर्ग द्रिशना थी अथवा केवल स्वपन था पूर्णिमा के इस विकट आत्म सह्यम और तपस्वियों के से आश्रन के सामने उसकी समस्त वासनाओं और प्रेम की उमंगों का नाश हो गया था और उसकी जीवन का ये नया दथ्य आकर उपस्थित हो गया था कि यदि मन में मिट्टी को देवता बनाने की शक्ती है तो मनुष्य को देवता बनाने की शक्ती है पूर्णिमा उसी घिर्णित मनुष्य को देवता बना कर उसकी पूजा कर रही थी उसने शांत भाव से कहा तपस्विनी को हम जैसे स्वार्थी लोग कैसे समझा सकते हैं मौसी हम लोगों का करतव वे इसके चड़नों पर सिर जुकाना है इसे समझाना नहीं पूर्णी मा ने मूपर का गुंगट हटाते वे कहा तुम्हारा बच्चा तुम्हें अभी तक पूछा करता है कहानी सुनने के लिए धन्यवाद तो इसी के साथ मैं आपसे विदा लेती हूँ और कल फिर मिलती हूँ एक नई कहानी के साथ तब तक के लिए अल विदा